Hi everyone, welcome back to our channel आज हम बात करेंगे कि बच्चों को emotions के बारे में जानकारी देते हैं वक्त या उन्हें emotionally educate करने के दोरान हम parents को किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो आई ये वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहला point बच्चे की किसी गलती या bad behavior के प्रती एकदम से रेक्ट नहीं करना है impatient नहीं होना है कि ये तो ऐसे करता है कहीं ले जाने लायक नहीं है सब लोग क्या कहेंगे सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग ये कहावत आप सबने सुनी होगी और इस एक थोट की वज़े से कि सब लोग क्या कहेंगे हम बच्चों को इतना extra डाट देते हैं कि वो हमसे emotionally दूर हो जाते हैं बलकि हमें करना ये चाहिए कि जब भी बच्चा ऐसा कुछ करे कुछ गलती करे तो हम उसे शान्ति और प्यार से समझाए बच्चे emotions भी copy करते हैं हम किसी situation को hyper होके handle करेंगे वो भी यही सीखेंगे हम calm रहेंगे, शान्त रहेंगे तो वो भी हर situation को peaceful तरीके से handle करना सीखेंगे बच्चे से कहें कि आप इस आप से ये जो आपने किया है वो सही है ये गलत है और गलत है फिर भी आपने किया है तो इसके पीछे आपकी क्या भावना रही थी क्या सोच रही थी उसके बारे में सोचो, विचार करो इस तरह से अपने आपको observe करना सिखा है second point, very important कि हम अपने बच्चे की emotions के बारे में aware रहें कि ये कब-कब बच्चों को डांड देते हैं यह उसके दोस्तों के सामने कुछ ऐसे वर्ड्स यूज़ कर लेते हैं मजाक मजाक में ही जिससे बच्चों को low fear हो जाता है तो इन सारी चीजों का ध्यान रखें तो emotions के बारे में aware रहें प्लस उसके emotions के respect करें नेक्स्टे की शुरू से ही बच्चों में problem solving approach डवलप करें यह मुने हमारे day to day life में डेमो करके भी दिखा सकते हैं यानि हम वैसा वेवार करें कोई भी situation आ जाए हम जल्दी से उसके solution के बारे में विचार करना स्टार्ट कर दें ना कि problem के बारे में ही सोचते रहें अगला है कि बच्चा कभी भी अगर हमें कुछ बताना चाहता है तो full attention के साथ सुने specially अगर वो hesitate feel कर रहा है हमें कुछ बताते time तब तो full attention plus full time उसकी बात सुने उससे बात करें just say I understand कि आप किस feeling से गुजर रहे हो और यह normal है ममा समझती है next day की हर थोड़े थोड़े दिन में बच्चे को यह एक line जरूर बोलते रहें कि ममा आपके साथ है या पापा आपके साथ है हमेशा चाहे कुछ भी हो जाए केसी भी situation आ जाए हम हमेशा आपके साथ हैं ही इससे बच्चे mentally open बता दिया दो बार बता दिया और वो समझ गया नहीं कई बार हम यह गलती करते हैं एक दो बार बताते हैं बच्चा अपनी बाल से लुब हरकते तो करेगा ही हम सोचते हैं इससे तो कुछ समझ नहीं आता यह तो कुछ नहीं समझते बट ऐसा नहीं है, वो सब समझते हैं Point is कि वो अपनी उम्र के हिसाब से ही वहवार करेंगे और करना चाहिए तो give up नहीं करना है और अपने बच्चों को हर तरह की knowledge, हर तरह की education देते रहनी है क्योंकि schools में भी ये point ignore किया जाता है, emotions के बारे में नहीं बताया जाता तो हमें ही उन्हें इस तरह की शिक्षा देनी पड़ेगी Emotionally Educate बच्चे अपनी भावनों को अच्छी तरह समझ पाता है और जो अपनी भावनों को समझ पाता है, वो सामने वाले की भावनों को भी clearly समझ पाता है इसलिए ये बच्चे अपने रिष्टों को बखुभी निभाना सीख जाते हों तो आप भी अपने बच्चों को ये सारी जानकारिया ज़रूर दीजिए वीडियो पसंद नहीं तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकर हिट कर देना बिलते किस नए वीडियो में तब तक के लिए बाबाए